नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम सभी किसान भाइयों को Ramesh Bhambhu का हाथ जोड़कर प्रणाम। किसान भाइयों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Facebook पर RB सलाहकार में बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा करेंगे मस्टर्ड सरसों की खेती के बारे में। जो किसान भाई सरसों की खेती करते हैं या सरसों की बिजाई करना चाहते हैं, वो इस वीडियो को एक बार, छोटी सी वीडियो है, लास्ट तक ज़रूर सुने। किसान भाइयों, हमने लगभग बहुत सारे किसान भाइयों ने रावणी कर रखी है, पानी लगा रखा है सरसों बिजाई के लिए, और कुछ किसान भाई अभी पानी लगाने की तैयारी में हैं। लेकिन आप सबको पता है कि सरसों का बिजाई का जो सही समय है वो साथियों 10 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक सरसों की बिजाई जो है वो हम कर सकते हैं। किसी प्रकार की एक दूसरे के देखो देखी किसानों के जल्दबाजी ना करें। अपने नरमे की फसल को भी कुछ किसान भाई उखाड़ कर सरसों की बिजाई करना चाहते हैं। और जिन किसान भाइयों ने गुआरे की खेती लगाई थी, उन्होंने उनका तो खेत लगभग तैयार हो गया है और अब की बार ग्वार की खेती में भी अच्छा खासा हमारे को उत्पादन मिला है। बहुत अच्छा उत्पादन ग्वार की खेती में हमारे को देखने को मिला है। और पिछली बार ग्वार बहुत हल्के निकले थे, इस बार काफ़ी झाड़ में अच्छा है। तो अब सरसों की बिजाई के समय किसान भाइयों हमारे को कुछ महत्वपूर्ण जो बातें हैं जो ध्यान में रखनी चाहिए। कुछ किसान भाइयों को पता है, कुछ किसान भाइयों को नहीं पता है, और कुछ किसान भाइयों को पता है फिर भी वो हर बार गलतियां करते ही हैं। तो किसान भाइयों हमारे को करना क्या है, सरसों की बिजाई में सबसे पहले तो साथियों हम क्या करते हैं कि खेत तैयार करने के बाद उसमें खाद डालने के बारे में विचार करते हैं कि इसके अंदर हम कौन सी खाद डालें, कितनी मात्रा में खाद डालें। तो किसान भाइयों मैं आपको बताना चाहूँगा कि सरसों के अंदर आप डीएपी खाद का जो प्रयोग करते हैं वो डीएपी खाद का प्रयोग चाहे बेशक ना करें, क्योंकि हमारे एरिए में और हम बहुत ही कम मात्रा के अंदर डीएपी खाद का प्रयोग करते हैं। सरसों के अंदर डीएपी खाद का प्रयोग नहीं करके आप सुपर का प्रयोग करें, सिंगल सुपर फास्फोरस होती है उसका प्रयोग करें तो आपको रिजल्ट जो है वो ज़्यादा मिलेगा, सस्ती भी है और उसके अंदर सिंगल सुपर फास्फोरस में साथियों सल्फ़र की मात्रा भी होती है। तो सल्फ़र भी सरसों की खेती में हमारे को ज़रूरी होता है, जो तेल वाली फसलें होती है उनमें सल्फ़र की मात्रा भी डालनी चाहिए, तो सल्फ़र की मात्रा भी आप उसमें मिल जाएगी। तो डीएपी की जगह पर आप किसान भाइयों सुपर खाद का प्रयोग करें। कहीं आपको दो बैग सुपर डाल देते हैं और एक साइड में आधा घटा डीएपी डालते हैं तो बराबर ही काम करते हैं किसान भाइयों।
और दूसरा किसान भाइयों, अगर आप सुपर नहीं मिलता है आपको तो आप डीएपी की जगह पर एनपीके बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करें, क्योंकि उसमें पोटेशियम की मात्रा होती है और किसी भी फसल को अच्छे उत्पादन के लिए पोटेशियम की ज़रूरत भी बहुत ज़रूरी होती है, तो वो प्रयोग करें। उसके बाद में किसान भाइयों, जो भी आप सरसों का बीज लेके आते हैं उसको अच्छे से सीड ट्रीटमेंट करके और फिर सरसों की बिजाई करें, तो ये ज़्यादा बढ़िया रहता है। और जिन खेतों के अंदर जड़ गलन की, तना गलन की दिक्कत आती है किसान भाइयों, जब सरसों में दिक्कत आ जाती है उसके बाद में उसका कोई इलाज नहीं है। तो आपको शुरुआती समय में जब बिजाई आप कर रहे हैं उसी टाइम साथियों आप उसके अंदर कुछ फंगिसाइड का इस्तेमाल करना है, या फिर किसान भाइयों अगर आप बैक्टीरियल में जाते हैं तो ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास बहुत ही शानदार प्रोडक्ट हैं। आपको ये लगभग गवर्नमेंट के माध्यम से भी मिल जाते हैं, नहीं तो आप किसी भी प्राइवेट शॉप से भी इनका पता करके और इसका जो डालने का सही तरीका है उस तरीके से ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास का प्रयोग करते हैं। उसमें माइकोराजा का भी प्रयोग आप कर सकते हैं, तो उससे आपको रिजल्ट बहुत बढ़िया मिलेगा। जो तना गलन की समस्या है, जड़ गलन की समस्या है, वो नहीं आएगी। आप बिजाई के समय इन चीज़ों का ध्यान दें। तो किसान भाइयों, हम इस चैनल के माध्यम से आपको सरसों की हर एक प्रकार की वैरायटी के बारे में भी अगली वीडियो में बताएंगे, कौन सी वैरायटी बढ़िया है। हमने इस वीडियो में किसान भाइयों आपके साथ चर्चा की कि बिजाई का सही समय 10 अक्टूबर से 10 नवंबर तक हम बिजाई कर सकते हैं और डीएपी खाद की जगह पर हम एनपीके या सुपर का प्रयोग करें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और जो किसान भाई एनपीके का प्रयोग करते हैं वो सल्फ़र का प्रयोग भी साथ में ज़रूर करें, और सुपर का प्रयोग करते हैं तो एनपी सल्फ़र एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं है। और किसान भाइयों आपको सीड ट्रीटमेंट ज़रूर करना है। जिन खेतों के अंदर जड़ गलन, तना गलन की समस्या आती है उसमें ट्राइकोडर्मा सूडोमोनास का प्रयोग अवश्य करें। जहां फुटाव बढ़वार कम होती है वहां पर साथियों आप माइकोराजा का प्रयोग करें, उससे फुटाव ग्रोथ भी आपकी फसल का अच्छा होगा। और इसके साथ साथ किसान भाइयों आपको पहली सिंचाई पे क्या डालना है, दूसरी पे क्या करना है, ऊपर से कौन सी फोलियर स्प्रे करनी है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।